Hello students, welcome back. Class 9 maths exercise 4.2 linear equation in two variables का क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे हम। लास्ट क्वेश्चन है, सॉरी सेकंड लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। Check whether check which of the following are the solution of the equation x minus two y is equal to four and which are not. हमें कुछ यहाँ पे नंबर्स दे रखे हैं, कुछ सॉल्यूशन दे रखे हैं, हमें चेक करना है कि वो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है या नहीं। ठीक है, चलिए बात करते हैं पहली इक्वेशन की। अब देखो फर्स्ट नंबर है हमारे पास जीरो कॉमा टू। अब फर्स्ट कोऑर्डिनेट्स दिए हैं जीरो कॉमा टू। अब हमें देखो बेसिकली हम कोऑर्डिनेट्स को कैसे लिखते हैं, एक्स कॉमा वाई, यानी कि यहाँ पे एक्स जीरो हो गया और वाई यहाँ पे टू हो गया, ठीक है ना। अब इक्वेशन क्या है हमारे पास, देखो इक्वेशन है x minus two y equal to four. तो हम इस इक्वेशन को यहाँ पे लिखेंगे x minus two y is equal to four. इसमें हम क्या करेंगे, देखो x is equal to zero ये वाला पार्ट और y is equal to two ये इसको पुट करेंगे। ठीक है, तो इस इक्वेशन में अगर हम पुट करेंगे देखो क्या आएगा, तो यहां से हो जाएगा हमारा ये इक्वेशन हो जाएगी हमारी x, x कितना है जीरो माइनस टू, y कितना है टू, कितना आ रहा है देखो इज इक्वल टू फोर। तो ये हो जाएगा माइनस के two two four is equal to four. Means हमारा जो एल एच एस वाला पार्ट आया है this is unequal to R H S, या तो फोर इज इक्वल टू फोर आता तो, तो इक्वेशन सही होती, ठीक है, but L H S R H S के अनइक्वल आ गया, तो हम लिखेंगे therefore it is not a solution, therefore it is not a solution. ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट हमारा ये खत्म हो गया। यहीं पे हम सेकंड पार्ट करते हैं। चलिए सेकंड पार्ट क्या बोला है देखो, सेकंड पार्ट है हमारे पास टू कॉमा जीरो, टू कॉमा जीरो। फिर से वही वाली बात आ गई, देखो एक्स कॉमा वाई कोऑर्डिनेट लिखते हैं हम, तो यहाँ पे एक्स कितना हो गया टू और वाई कितना हो गया जीरो, मतलब हमें एक्स टू पुट करना है और वाई जीरो पुट करना है। ठीक है, अब एक्स टू पुट करेंगे और वाई जीरो पुट करेंगे, जैसे अभी अभी फर्स्ट इक्वेशन में करा हमने थोड़ा सा। चलिए x minus two y is equal to four, तो यहाँ पे पुट करेंगे two is equal minus two minus two into zero is equal to four, तो two is equal to four means L H S is again unequal to R H S, और L H S R H S के अनइक्वल आता है, मतलब हम क्या लिखेंगे, it is not a solution of a given equation, it is not a solution of a given equation. ठीक है, चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं।
Third part, third part है फोर कॉमा जीरो। थर्ड पार्ट क्या है? फोर कॉमा जीरो। इक्वेशन हमारे पास, अब देखो यहाँ पे फिर से x कॉमा वाई ले लो, तो x कितना हो गया फोर, y कितना हो गया जीरो। पुट कर दो इक्वेशन में। इक्वेशन क्या है हमारे पास, x minus two y is equal to four. ठीक है, तो यहाँ पे प्लॉट करेंगे तो x की जगह four minus two into zero is equal to four, तो four is equals to four means L H S part is equal to R H S. Therefore it is a solution. ठीक है, इट इज अ सॉल्यूशन। चलिए अब यहां से अगला पार्ट करते हैं। अगला पार्ट हमारा है फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट कौन सा है? Under root two comma four under root two. तो x की जगह हम अंडर रूट टू पुट करेंगे और y की जगह फोर रूट टू पुट करेंगे। अब देखो इक्वेशन क्या है हमारे पास, x minus two y is equals to four. तो x की जगह क्या आएगा, x की जगह रूट टू आएगा, तो हम रूट टू पुट कर देते हैं। तो root two minus two into y की जगह four root two is equals to four. Solve करते हैं इसको, root two minus eight root two is equals to four. ठीक है, root two minus eight root two हमारा फोर आ गया। अब देखो एल एच एस वाला पार्ट और आगे सॉल्व हो सकता है नहीं, मतलब ऐसे सॉल्व हो सकता है बट फोर नहीं आएगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं L H S is unequal to R H S, therefore it is not a solution, therefore it is not a solution. ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आराम आराम से कर रहे हैं, समझते जाइए, नोट करते जाइए। Fifth part, <coughs> one comma one, one comma one. अब यहां पे देखो एक्सरसाइज बेटा, sorry x and y, x और y coordinate one comma one दिए हैं, यानी कि x is equals to one है और y is equals to one है। इक्वेशन हमारे पास है x minus two y is equals to four. Simple के इसमें पुट करेंगे, x कितना पुट करना है हमें, one minus two into y put करना है, one is equals to four, है ना। तो ये हो जाएगा one minus two is equals to four, तो ये हो जाएगा minus one is equals to four. That means our L H S part is unequal to R H S again. तो हम लिखेंगे therefore it is not a solution. तो ये हमारा फिफ्थ क्वेश्चन था, फिफ्थ पार्ट था। ठीक है, कभी भी हमें ऐसा सॉल्यूशन निकालना होता है उसमें पुट करो, L H S R H S के बराबर आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में इसका क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। Thank you.